college में था तो थो चोटे-चोटे बच्चे रहते थे जो मेस में खाना हमी लोगको खिलाते थे तो उनका हम हमलों का नाम रखे थे इस एक बच्चे का नाम रखें एक बच्चे हुआ Fiftyrix से लाइटसब। एन S2 दो सेट लाइट है और एक का नाम S1 है और एक का नाम S2 है moving in the same orbit the mass of S1 is 4 times S2 which of the following statement is correct यह theoretical और conceptual है ठीक है अगर आप theory पड़े हो concept पड़े हो तो इसको बहुत आसानी से कर सकते हो हम लोग की पास दो सेटलाइट है लेकिन दोनों के mass अलग अलग है फोर टाइमस है यार ठीक है S1 and S2 are moving S1 is 4 times then S2 चलो इधर मैं आपको समझाता हूं और एक एक हम लोग चेक करते हैं option ठीक है यह Earth है और Earth के round 2 सेटलाइट है are moving same orbit हां interesting बात है कि orbit same है और इस orbit में दो सेटलाइट है एक सेटलाइट S1 है और दूसरा सेटलाइट S2 है इसका mass जो है वो 4 M है और इसका mass M है ठीक है 4 times M है clear है अब इसमें से option चेक करो the potential energy of the Earth and satellite in the two cases are equal बिल्कुल गलत बाद potential energy जब दो particle की लिखा जाता है ग्रेविटेशन में तो क्या होता माइनस Z M1 M2 ओवर डिस्ट इनके बीच का distance आर अगर एक Earth हो गया और एक सेटलाइट हो गया तो इन दोनों के masses अलग होने की वज़े से potential energy इन दोनों का potential energy से थोड़ी होगा हाना क्योंकि potential energy माइनस Z M1 M2 R होता है तो यह option बिल्कुल गलत है S1 और S2 की speed सेम होगी speed कौन सी speed होती भाई आर्बिटल स्पीड होती है तो आर्बिटल स्पीड का फर्मुला क्या होता है रट लिए हैं जी एम ओबर आर्बिट का distance जी एम ओबर आर आर जो है आर्बिट का distance ठीक है यह कभी-कभी आप ऐसे भी लिखते हो जी एम इसकुल टू capital R plus H surface से height है और radius सेटलाइट बहुत close है तो जी एम ओबर आर्बिटल स्पीड हम सब को पता है कि आर्बिटल स्पीड सेटलाइट का सेटलाइट के मास पर डिपेंड नहीं करता है एक आर्बिट में ठीक है मतलब एक ही आर्बिट में इसका मतलब एक ही आर्बिट में बड़ा सेटलाइट रखो छोटू सेटलाइट रखो ठीक है बहुत बड़ा रखो तो उसे आर्बिटल स्पीट पर कोई फरक नहीं पड़ता है आर्बिटल स्पीट देज नाट डिपेंड अपान दे मास अपने सेट लाइट इस बी ऑप्शन सही है काइनेटिक इनर्जी आप टू सेट लाइट अर इक्वल क्या काइनेटिक इनर्जी क्या होगा हाफ एम वी टॉपाइम प्रेड़िएंड नाट स्वाइड टॉपाइड दिश्टैंस अपन इस्पीड भी टीचार्परेड सपीड टूपाइड रबिटल स्पीड थी इक साइकल में तूपाइड रडिस्टेंस चला और आर्विटल भी तो तूपाइड आर्बीटल स्पीड मास पर इंडिपेंडेंट है तो टाइपरेड मास पर इंडिपेंडेंट है मतला बी। सही है मिंटक कर लग चलू झाल झाल